नमस्ते विद्याती मित्रों, शांती निकेतने विद्यासंकुल आपनों हाधिक स्रागत करे छे, दोरां पोज, विशर हिंदी, अजे अपने पाठ बार, दूम-दूमा गाम के बच्चे, बारता छेले के दूम-दूमा गामना बारको, बच्चों में अपार शम्ता होती हैं, उनमें स्वयान कुछ करने की लगन पेदा करना आवश्यक हैं, प्रसुत कहानी में दूम-दूमा गाम के लोगों की परिशानी को दूर करने के लिए बच्चे कैसे कदम उठाते हैं, उसका निरुपन किया गया हैं, बच्चे इस कहानी से प्रेइध होकर कक्ष्या एवं गाम के शमश्या हल करने के लिए जरूर कुछ करेंगें, हवे आपड़े पाठ जोईश्या विद्ध्या थी मित्रो और एनू बच्चे दूम-दूमा गाम हैं, आ दूम-दूमा गाम छे, यहां हमेशा पाणी की कमी रहती थी, अईयां हमेशा पाई नी कमी रहती हती, खे सुख जाते हैं, लोग परिशान रहते पर कोई उपाई नहीं कर पाते हैं, खेतरो सुखाई जत, लोको हेरान थतां, परांतो कोई उपाई कर शकतां नहतां, बच्चे पाणी में खेलना चाते तैनना चाते पर कहां बाड़ों को पाणी में रवाइश तो तरवाइश तो पाण क्यां एक दीन बच्चे खेल के मेदान में एक्टा हुआ एक दिवस बाड़ों को रमत्ना मेदान में एक्टा थाया उन्होंने पाणी की कमी दूर करने की सोची तेमें पाणी तंगी दूर करवानू दिचा दिव मैं बादल से प्रात्ना करूंगा रोज बर्षों हूं बादल ने प्रात्ना करीश रोज बर्षों बिल्लू बोला बिल्लू बोलो बादल रोज कैसे बढ़ सकते हैं बादल रोज किवीती बर्षी शक्के मैं मा बोली तब फिर क्या हो तो पचीशू थाए सवज आपने सोचने लगे बदा विचारवा लगया क्यों ने एक बड़ा सा कट्डा खोदे लगे एक मोटो खाडोशा माटे न खोद वो जिसमें बारिश का खूब सारा बानी बजाए जिमो वर्साद्दू गणबदू पाणी बरिजाए रजियां बोली हाँ हाँ ठीक है कि हाँ हाँ एज ठीक छे फिर बच्चे लाए फावडे कहारी कुदाली और तसली वी जमीन खुद्ती रहे बदो बारों को बुल्यां पच्ची बारों को लावयां तो लावयां पावडा कडाई उदाडियों और तजारों त्यों जमीन खुद्ता रहें मिट्टी दोते रहें जमीन खुद्ता जाएं जमीन खुद्ती जती यह माट्टी बार काड़ता रहें बार फ्यकते रहें बार फ्यकता रहें बच्चों के काम करते हुई गामवालों ने देखा गामवालों ये बार कोने काम करता जुएं वे भी बच्चों के साथ अपने काम में जुट गएं ति उपन बार कोने साथे काम करवा लागी गयां इसी तरह बनाए बड़ासा एक बड़ासा दलाव इना थी आज इते बन्यू एक मोटू तड़ाव बरसाद में उस तलाव में पानी बरज बरा चो मासा मों ए तड़ामा पानी बरए गयो पानी से खेतों की सिंचाई हुई पानी थी खेतरों ने सिंचाई थाई खेतर में मखायाने लोगार लहराया खेतर में वक्का और धार लहराया लोको खुश स्वील स्वीलाहाया पानी चपाचब कूप नाया जो चित्र में देखाये छे ओ शब्दार था अपने जो एशु पानी जल नीर वदाराना शब्दार प्रातना उप्पासना बिननती कमी इटले अभाव गाटा परेशान इले दुखी व्याकूल उपा इटले युक्ती तरकी बारीश इटले वर्षा वर्षार धान इले अन्य क्या हिया के चावल के पस गठडा इले घड़ खड़ा खाड़ा आयें तसला इले कटोरी के आकाल का बड़ा पात्र डोना इले उठाकर ले जाना एक जगह से दुसरी जगह ले जाना मक्काई ते मक्काई अभी अभ्यास सुचकर बताईए आपके गाउं में गाउं या शहेर में पानी के सुरूत कुन-कन से है तो मेरे गाउं के कुवान अधी तलाब चेक डेम टूबेल अधी पानी के सुरूत हैं हम पानी के उप्यों कहां कहां करते हैं तो हम पानी के उप्यों पानी में नहाने में रसोवी बनाने में कपड़े दोने में खेतों की सिंजाई करने में और कांथेंने में करते हैं त्रोंड हमारा पानी जीवन है पानी का उपवय नहीं करना चाहिए अब बताईए कि लोग पानी का अपवय इस पर करते हैं एक पाणी के पानी के साथ हर पिने की पानी के हाथ पे धोते हैं नाल बे नल चालू रखकर इधर उदर चले जाते हैं पीने युग्या पाने से पश्चियों को नहलाते हैं चाल पीने युग्या पाने से जीब ट्राइक्टर आदित होते हैं टपकते नल बदलते नहीं हैं रचाल पानिका पवय नहीं यह फौह फैसे वैं चाल पानिका आपवय नहीं हो इसे तुमें एक ज़़ाशुण में सुचनाए लिखहूंगा तो यह टपक्ते कीनल बंदल बंद करवाऊंगा रहां पिने युग्या पानिकी का जरुरत के मुताबिक उपयोग करणगा चार पानिका अप्पवाई बन करने के लिए लोगों को समझाऊंगा प्रश्ण त्रोंग दूंड हुए शब्दों यहां लखी लाज़े चेर बोक्स मती शब्दों गवानाचे बरना, नमबर बे, बरना, कडाही, प्राथना, नाना, पाश्मो नाना, बाहार, पसात्मो, खिलना, चपाचप, अंदर दुशब्दों सुध्वा, सुध्वाना वित्यादी मेत्रों, बादर, तैना, दुम्दुमा, अबेब, दिये गए इन वनोक्या, योग्या, स्ता, तक् भर शाथत्क बनाईए, जो शप पाचप, अजो फो कि परेश्याण, जे मापना च्पामा आवाएटी रोज ब मीनं चित्र के दिए कि निच्छे दिए गए चित्र के आजार पांच वाक्य बनावाना छे यह गाम का द्रश्यों है सुबा का समय है सुरज निकल रहा है आकाश में पक्षी उड़ रहे हैं दूर कुछ पेड और गर दिखाई दे रहे हैं एक मंदी भी दिखा रहा हैं मैदान में दो लड़के गैद फिर रहे हैं तलाव के किनारे दो स्रीयों कपड़े दो रही हैं एक बाला खेत के पास खड़ा है खेत में किसान हैं किसान हल चर रहा हैं दो बैल हल खीच रहे हैं हवे प्रश्ण पोज निचे दिए चित्र के आधार पर कहानी खथन कीजिए चित्र कहानी का नाम है मेड़क और सांग पहरा चित्र में एक तलाब थे उसमें बहुत सारे मिड़क रहते थे तलाब के किनारे बर्गत का पेड़ था तलावना किनारे एक जाड़तू पीपड़ानू उसके जड़ में एक बील सायल के दो रहतों उसके उसमें साप रहता था दूसरा चित्र में साप रोज रोज किसी ना किसी को मेड़क को पकड़ कर खा जाता था मेड़क परेशान हो ठेथे एक दिन उन्हें आपस में मिलकर एक उपाई सोचा तिसरा चित्रविन दूसरे एक दिन एक मेड़क बील के सामने खड़ा रहा था बाकी समय मेड़क बील में बील के पास आसपास चीप गए थे जैसे ही हाँ सामने उसे मेड़क को पकड़ा चीपे हुए मेड़क निकलाए और साम को पकड़कर खिंचने लगा साम गबराया महाँ पकड़ते हुए मेड़क को चोड़कर भागा और बील में गुस गया मेड़कों की खुशी का ठिकाना नराया सच्मिर संकठन में शक्ती होती है अस्तु